अगर हमारी सरकार पांच सालों तक रही तो हम आपको 10 लाख रोजगार देकर रहेंगे। नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. बिहार में महागठबंधन की सरकार है और बिहार के डिप्टी सीएम tejashwi yadav ने जब ये सरकार बनाई तो सबसे पहले ऐलान किया कि बिहार के नौजवानों को वो रोजगार देंगे, 10 लाख से ज्यादा रोजगार देंगे। और इसको लेकर tejashwi yadav ने एक बार फिर से लोगों को याद दिलाया। यादव ने कहा है कि हमारी सरकार का ये टारगेट है कि हम आने वाले ढाई सालों में लोगों को 5 लाख तक रोजगार देंगे और उसके बाद पूरे 5 साल होने पर हम 10 लाख रोजगार देंगे। एक तरफ जहां विपक्ष लगातार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की सरकार को लेकर, महागठबंधन की सरकार को लेकर निशाने साध रही है, तो वहीं दूसरी तरफ tejashwi yadav बिहार के नौजवानों को रोजगार देते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि लगातार रोजगार में लेकर बिहार में जितनी वैकेंसी निकल रही है इससे भी साफ देखा जा सकता है, फिर वो शिक्षक बहाली हो या फिर बिहार पुलिस की वैकेंसी हो। और अब तो स्वास्थ्य विभाग में भी ऐसी खबरें आ रही हैं कि 1.5 लाख से ज्यादा उसमें भी वैकेंसी निकलने वाली है। तो क्या कुछ tejashwi yadav रोजगार को लेकर बोल रहे हैं, चलिए हम आपको बताते हैं, और किस तरीके से वो विपक्ष पर निशाना साध रहे हैं वो भी हम आपको बताते हैं। यादव ने कहा है कि 25 तक महागठबंधन सरकार 10 लाख रोजगार देगी, ढाई साल में 5 लाख लोगों को रोजगार दिया जाएगा। tejashwi yadav रविवार को प्रदेश राजद कार्यालय में समाजवादी नेता यूसुफ मेयर अली के सम्मान में आयोजित परिचर्चा को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा, हमारी सरकार भूमिहीनों और गरीब परिवारों को 2 लाख की सहायता देगी। बिहार सरकार अपने बलबूते से सभी काम कर रही है। मुंगेर में कल जो उद्घाटन हुआ है उस पर बीजेपी कहती है केंद्र सरकार के द्वारा हुआ है, लेकिन एक पैसा नहीं दिया है। उन्होंने कहा केंद्र सरकार पर तंज कसते हुए कि रोजगार के नाम पर ये जुमलेबाजी कर रही है, योजनाओं के नाम पर नाम अपने बदल रही है। tejashwi yadav जातीय गणना और आरक्षण की नई व्यवस्था का भी जिक्र किया। कहा, समाज के गरीब और उपेक्षा के शिकार हुए लोगों को आगे बढ़ाने की आवश्यकता है। बिहार के विशेष राज्य का दर्जा मिलने में इसमें तेजी आएगी। आरक्षण व्यवस्था को संविधान की 9वीं सूची में शामिल करने का प्रस्ताव केंद्र को भेजा गया है। अब गेंद उनके पाले में है, देखना है केंद्र और भाजपा आगे क्या करती है। यूसुफ अली मेयर के कृतित्व को याद करते हुए उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की। इससे पहले मुजफ्फरपुर में नोनिया समाज सम्मेलन के दौरान tejashwi yadav ने बिहार में आरक्षण बढ़ाने वाले देश का पहला राज्य बताया। इससे ही हमने देश को दिशा दिखाई है। पूरे देश में जाति गणना कराने की मांग होने लगी है। उन्होंने कहा कि लोग शुरू से चाहते थे कि पूरे देश में जातीय जनगणना हो। इसके लिए हमने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से भी मुलाकात की थी, लेकिन उन्होंने इससे इनकार कर दिया। इसके बाद हमने बिहार में जातीय जनगणना कराने का फैसला लिया। अगर ऐसा नहीं कराते हैं तो हमें कैसे पता चलता कि बिहार में गरीबों की संख्या कितनी है। हमें सभी वर्ग के गरीबों को मुख्य धार में लाना है ताकि समाज में गैर बराबरी जैसा कुछ नजर ना आए। एक तरफ जहां तेजस्वी यादव ने जातीय जनगणना को लेकर बयान दिया, उन्होंने कहा कि हमने इसके लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से भी मुलाकात की थी, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसके लिए साफ मना कर दिया था। लेकिन हमने अपने स्तर पर, अपने दम पर बिहार में जातीय जनगणना करवाई और आपको रिपोर्ट भी सामने आया। तेजस्वी यादव आगे कहते हैं कि हमें हर एक गरीब की मदद करनी है, फिर वो किसी भी जाति से आता हो, सबसे पहले वो गरीब है और हमें उसे आगे बढ़ाना। साथ ही साथ तेजस्वी यादव बिहार के नौजवानों से ये भी कहा कि हम ढाई साल में 5 लाख से ज्यादा रोजगार देंगे और आने वाले 5 सालों में 10 लाख का जो हमने रोजगार का वादा किया है वो वादा हम जरूर पूरा करेंगे। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहें News4Nation.